आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ कुछ काम के टिप्स, जिनके इस्तेमाल से आपके समय और पैसों की होगी बचत। तो वीडियो को पूरा ज़रूर लास्ट तक देखिए। हम सभी के घरों में एक चीज़ तो बहुत कॉमन मिलती है, वह है लुकिंग Glass. चाहे वह ड्रेसिंग टेबल हो या दीवार पे लगा हुआ Glass हो। कभी कभी हमारा लुकिंग Glass गंदा हो जाता है, उसमें गंदे धब्बे हो जाते हैं। लुकिंग Glass में हम अपना फेस अच्छे से नहीं देख पाते हैं। इसको साफ करने के लिए हम क्या करते हैं, हम कॉलिन खरीदते हैं जो थोड़ा महंगा भी आता है। मैं कॉलिन के जैसे ही न्यूज़पेपर से साफ करके दिखाऊंगी। आपको यहाँ पर लेना है न्यूज़पेपर। आप चाहें तो इसे फोल्ड करके ले लें। मैंने इसको फोल्ड कर लिया है। इसके बाद लेनी है स्प्रे बोतल। स्प्रे बोतल में मैंने नॉर्मल पानी लिया है। आप चाहो तो अगर आपके पास स्प्रे बोतल नहीं है तो न्यूज़पेपर को गीला कर लीजिए। मैंने स्प्रे बोतल से शीशे पर पानी स्प्रे कर दिया है। अब न्यूज़पेपर से हल्के हाथों से शीशे को रब करेंगे चारों तरफ धीरे धीरे से। शुरू शुरू में आपको लगेगा ये तो और गंदा हो गया है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। धीरे धीरे आप रब करेंगे तो देखेंगे शीशा एकदम साफ हो गया है। आप चाहो तो घर में dressing table, centre table glass को भी ऐसे ही साफ कर सकते हैं। देखिए नॉर्मल पानी और न्यूज़पेपर से शीशा कैसे साफ हो गया है। यहाँ पर कॉलिन के पैसों की भी बचत हो गई है। अब अगली टिप मैं आपको बता रही हूँ। जब भी हम मार्केट से पुदीना धनिया लाते हैं और उसे ऐसे ही रख देते हैं तो वह जल्दी से सूख जाता है। तो धनिया पुदीने की पत्तियों को फ्रेश रखने के लिए हम क्या करेंगे, हमें धनिया पुदीने की पत्तियों को ऐसे ही न्यूज़पेपर में फोल्ड करके रख देना है। तो आप देखेंगे धनिया पुदीने की पत्तियां एकदम से फ्रेश और हरी बनी रहेंगी। हमारे घरों में ऐसे स्टील बॉक्स तो सभी घरों में होते हैं। इसमें हम कुछ न कुछ सामान रख के ढक्कन बंद कर देते हैं और सामान निकालने के लिए जब हम ढक्कन खोलते हैं तो देखते हैं ढक्कन खुलता ही नहीं है, ढक्कन टाइट हो गया है, तो हमें बहुत प्रॉब्लम होती है। तो ऐसे में हमें क्या करना है, जब भी हम स्टील के डब्बे में सामान रखें तो उसके ढक्कन में पहले सरसों के तेल को उंगलियों की सहायता से ढक्कन के चारों ओर लगा देना है, जैसे मैं लगा रही हूँ। उसके बाद स्टील के डब्बे में कुछ भी सामान रखिए और ढक्कन लगा दीजिए। देखिए स्टील का डब्बा पहले नहीं खुलता था, अब कितनी आसानी से खुल जाएगा। अब चलते हैं अगली टिप की ओर। कभी-कभी फ्रिज में से स्मेल आने लग जाती है, हम बहुत परेशान हो जाते हैं कि उसमें क्या करें। कुछ भी सामान रखेंगे खाने पीने की चीज़ें तो उसमें भी स्मेल आने लगेगी। तो परेशान होने की आपको ज़रूरत नहीं है। बहुत छोटा सा टिप बता रही हूँ। तो आपको करना क्या है, एक बाउल में एक कप पानी लेना है और उसके बाद लेना है बेकिंग सोडा पाउडर। एक चम्मच बेकिंग सोडा पाउडर ले लीजिए और इसे पानी में घोल लीजिए।
और न्यूज़पेपर ले लीजिए। न्यूज़पेपर को मैंने गोल गोल शेप में बना लिया है और एक और न्यूज़पेपर लेकर मैंने उसे भी गोल गोल कर लिया है। अब इसे बेकिंग सोडा वाले पानी में गीला करना है। इसे अच्छे से गीला कर लेंगे। जब न्यूज़पेपर अच्छे से गीला हो जाए तो इसका एक्स्ट्रा पानी निचोड़ लीजिए। इसके बाद इसको एक प्लेट में रखिए और प्लेट को फ्रिज में कहीं भी एक जगह रख दीजिए। एक घंटे के लिए देखेंगे फ्रिज से बदबू खत्म हो जाएगी। उम्मीद करती हूँ आपको ये टिप पसंद आई होगी। अब चलते हैं अगली टिप की ओर। फ्रिज के फ्रीजर के पार्ट में आपने देखा होगा, जब कभी हम फ्रीजर में कुछ भी चीज़ रखते हैं तो वे बहुत ज़्यादा चिपक सी जाती है। रोज़ रोज़ फ्रीजर की सफाई करना आसान नहीं होता और ना ही इसमें चिपकी हुई चीज़ों को हम बार बार निकाल कर हटा सकते हैं। यहाँ पर अगर बर्फ़ की ट्रे रखते हैं तो वो भी चिपकती है, कोई भी सामान रखते हैं तो वो भी चिपकते हैं, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंडा होता है, जिसकी वजह से चीज़ें अपने सरफेस से चिपकती हैं। इसके लिए आप एक छोटा सा काम करिए, आप ले लीजिए एक पॉलीथीन की शीट। कोई भी पॉलीथीन की शीट जो हमारे घर में आती है, सब्जी लाते हुए या कोई और सामान बाजार से लाते हैं तब पॉलीथीन की शीट आती है। पॉलीथीन को फोल्ड कर ले फ्रीजर के साइज के अकॉर्डिंग और उसे बिछा लीजिए। बिछाने के बाद आप इसमें बर्फ़ की ट्रे रख सकते हैं, कोई आइसक्रीम जमाने के लिए रख सकते हैं, जो भी सामान आप फ्रीजर में रखते हैं रख सकते हैं, जैसे चीज़, मक्खन वगैरह, तो ये चीज़ें चिपकती नहीं हैं। साथ में अगर फ्रीजर में गंदगी गिर रही है तो फ्रीजर हमारा अंदर से गंदा नहीं होता। नेक्स्ट टाइम क्लीनिंग करते समय पॉलीथीन को हमने हटा देना है और दूसरी पॉलीथीन को बिछा देना है। ये छोटी सी टिप है, आपके बहुत काम आने वाली टिप है। अब अगली टिप, गर्मियों के दिनों में सबसे ज़्यादा लाइट का कंजम्पशन करता है फ्रिज और एसी। तो यहाँ पे मैं आपको फ्रिज से जुड़े कुछ पॉइंट बताने जा रही हूँ, जिससे आपका काफ़ी हद तक बिजली का बिल कम हो सकता है। जब कभी भी फ्रिज में आप कोई खाने पीने का सामान अगर रख रहे हैं और अगर वह गर्म है, उसको रूम टेम्परेचर में आने दीजिए, ठंडा होने दीजिए, इसके बाद ही फ्रिज में रखिए। हल्के से गर्म खाने की चीज़ों को भी अगर हम फ्रिज में रख देते हैं तब भी बिजली की खपत ज़्यादा होती है। हो सके तो फ्रिज में कम सामान को रखिए। अगर फ्रिज में ज़्यादा सामान भर देते हैं तब भी बिजली की खपत ज़्यादा होती है। फ्रिज को ज़्यादा काम करना पड़ता है सामान को ठंडा करने में, तो इससे आपकी बिजली का बिल भी बढ़ता है। अगर आप फ्रिज में पानी की बोतलें रखते हैं, दूध, लस्सी, दही, कोई भी लिक्विड चीज़ें रखते हैं तो उन्हें हमेशा ढक कर रखें। अगर इन सामान को खुला रखते हैं तो फ्रिज को ज़्यादा बिजली की खपत करनी पड़ती है। कभी-कभी फ्रिज के दरवाजे में जो रबड़ होती है काफ़ी ज़्यादा ढीली लूज हो जाती है और फ्रिज की गैस धीरे-धीरे बाहर निकलने लगती है।
जितनी ज़्यादा फ्रिज गैस अंदर बनाता है खाने पीने की चीज़ों को ठंडा करने के लिए, उतनी गैस धीरे धीरे निकलती रहती है, तो फ्रिज को ज़्यादा काम करना पड़ता है। फ्रिज जल्दी से ख़राब भी हो सकता है और साथ के साथ बिजली का खर्चा भी बढ़ता है। फ्रिज की रबड़ खराब है कि नहीं, यह जानने के लिए आप कोई भी टॉर्च ले लीजिए। मैंने यहाँ मोबाइल की टॉर्च ली है क्योंकि नॉर्मल टॉर्च तो आजकल घरों में होती नहीं है। जब से मोबाइल आए हैं इसलिए मोबाइल की टॉर्च ली है। अब यहाँ पर टॉर्च को ऑन करके फ्रिज में रख देंगे और फ्रिज का डोर बंद कर देंगे और बाकी सभी लाइट्स कमरे की ऑफ कर देंगे। कमरे में बिल्कुल अंधेरा कर देना है। अब हमने फ्रिज के दरवाजे को देखना है, किसी तरह की रोशनी फ्रिज से बाहर आ रही है। हल्की सी रोशनी आपको दिखती है फ्रिज से बाहर आती हुई, तो इसका मतलब है आपके फ्रिज के दरवाजे की रबड़ खराब हो चुकी है, इसे बदलने की ज़रूरत है। जितनी जल्दी आप इसे बदल लेंगे तो फ्रिज खराब होने से बच जाएगा और बिजली का बिल भी कम आएगा। दूसरा तरीका आपको लेना है कोई भी पेपर। मैंने यहाँ पर एक पेपर ले लिया है, आप कोई भी पेपर ले सकते हैं। पेपर को फ्रिज की डोर में इस तरह से लगाएं। अगर ये पेपर नहीं गिर रहा है तो इसकी रबड़ बदलने की ज़रूरत नहीं है। अगर फ्रिज का डोर बंद करने के बाद ये पेपर आराम से निकल जा रहा है तो इसका मतलब है कि आपके फ्रिज की रबड़ बदलने की ज़रूरत है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि आपके रबड़ की फ्रिज ठीक है या नहीं। बिजली की खपत फ्रिज कहाँ पर ज़्यादा करता है?
कई बार हमारे फ्रीजर में काफ़ी बर्फ़ जम जाती है, बर्फ़ का पहाड़ सा जम जाता है, वो नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा है तो फ्रिज बहुत जल्दी ख़राब हो सकता है।
अगर आपको ऐसा होने से रोकना है, यानी फ्रीजर में बर्फ़ ज़्यादा ना जमे, बर्फ़ के पहाड़ ना बने, आपने क्या करना है? हमारे घरों में चाय छलनी होती है, उसमें थोड़ा सा नमक डालकर चारों तरफ से फ्रीजर में फैला देना है, इस तरीके से छानते हुए, जिससे कि नमक बिल्कुल बराबर से फ्रीजर में फैल जाए। इसका फ़ायदा ये होगा, इसमें बहुत ज़्यादा बर्फ़ नहीं जमेगी, बर्फ़ ट्रे में ही जमेगी, सिर्फ उतनी ही बर्फ़ जमेगी, बर्फ़ के पहाड़ नहीं जमेंगे।
बिजली की खपत भी कम हो जाएगी। आशा करती हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब ज़रूर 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 करें।